Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, कलर्स के इस अपकमिंग एपिसोड में आप क्या देखेंगे उसे जानने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगी, अगर चैनल पे नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए और वीडियो अच्छी लगा करे तो लाइक ज़रूर किया कीजिए। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए शुरू करते हैं। स्टार्टिंग में ही दिखाएँगे कि यहाँ पे जो रवि होता है वो सोचता है कि मुझे देविका को सब कुछ बताना ही होगा, क्योंकि साक्षी अगर साकेत से शादी करेगी तो सब कुछ गड़बड़ हो जाएगा, क्योंकि साक्षी साकेत से नफरत करती है, वो उससे प्यार नहीं करती है। तभी वहाँ पे जो है देविका आ जाती है, तो उसे देख के रवि सोचता है कि इसको बताऊँ, तो वो देविका को समझाने की कोशिश करता है। साक्षी जो है वो साकेत से नफरत करती है, पर देविका उसकी कोई बात नहीं सुनती है और सोफे पे लेट के चुपचाप सो जाती है। रवि सोचता है कि जब इसको अपनी बहन की फ़िक्र नहीं है तो मुझे क्या पड़ी हुई है, मैं भी नहीं कहूँगा। फिर वो भी लेट जाता है। फिर देविका सोई हुई नहीं होती है, वो देखती है रवि की तरफ और सोचती है कि दादी ने कहा था कि ये लड़का मेरे घर की खुशी चाहता ही नहीं है, ये हमेशा ऐसे ही हमको परेशान देखना चाहता है। तो देविका सोचती है कि ये इसी लायक था, क्या ज़रूरत पड़ी थी इसे साक्षी के मैटर में घुसने की। फिर देविका सोचती है कि लेकिन फिर भी जब रवि का दादी अपमान करती हैं, उसे उल्टा सीधा कहती हैं, उसे बुरा भला कहती हैं, तब मुझे ऐसा क्यों लगता है कि ये उसका नहीं मेरा अपमान हो रहा है, मेरे मंगलसूत्र का अपमान हो रहा है, मुझे ऐसा क्यों लगता है, मुझे क्यों बुरा लगता है। सोच के देविका उसके साथ सो जाती है और रवि को इधर नींद नहीं आ रही होती है, वो उठ के बैठ जाता है, सोचता है कि मुझे तो नींद नहीं आ रही है, आएगी भी कैसे, सब कुछ गड़बड़ जो हो रहा है। साकेत कितना बुरा आदमी है ना, कितने बुरे बुरे गेम खेलता रहता है, घटिया आदमी जो भी प्लान करता है उसमें सक्सेस हो जाता है, पर मैं इस बार ऐसा नहीं होने दूंगा, कम से कम साक्षी की लाइफ तो बर्बाद नहीं होने दूंगा। और इसके लिए मुझे मोंटी को ढूंढना होगा, कल चाहे कुछ भी हो जाए मुझे मोंटी को ढूंढना ही होगा। फिर तो देखता है कि देविका को ठंड लग रही होती है, तो वो उठता है और उसको देखता है कि ठंड लग रही है, तो उठ के उसको ब्लैंकेट जो है वो उड़ा देता है, क्योंकि देविका जाड़े में सिकुड़ रही होती है, इस वजह से वो उसको ना उड़ा देता है। तभी देविका को थोड़ा आराम महसूस होता है और ठीक से लेट जाती है और एकदम से आंखें खोल के उसे देखती है। फिर सोचती है ये ऐसे क्यों दिखाता है कि इसको मेरी बहुत फ़िक्र है, लेकिन सच तो ये है कि ये सिर्फ दिखावा करता है। फिर उसे दादी की बातें सोचने लगती है कि दादी ने कहा था अच्छा रहा मैं टाइम पे पहुंच गई साक्षी के कमरे में, नहीं तो ये तो उसको उकसा के भगा देता। तभी फिर उसे याद आ जाती है, एकदम में उठ के बैठ जाती है। तभी वहाँ पे रवि आता है और उसे कहता है देविका क्या हुआ तुम्हें। तो देविका सोचने लगती है रवि तुमने क्यों किया ऐसा, क्यों मेरी लाइफ में इतना दर्द भर दिया, क्या ज़रूरत थी तुम्हें। रवि सोचता है कि देविका मैं तुम्हें दर्द धोखा देने के बारे में सोच भी नहीं सकता हूँ। तुम्हें धोखा नहीं दिया देविका, एक बार मुझ पर विश्वास करके देखो देविका, सब कुछ समझ आ जाएगा। देविका सोचती है कि रवि तुमने ऐसा क्यों किया, काश तुम्हारे अंदर ज़रा भी सच्चाई नज़र आती, पर ऐसा नहीं है रवि। मैं तुमसे नफ़रत करती हूँ रवि, नफ़रत करती हूँ, आई हेट यू. तो रवि सोचता है कि बट मैं तुमसे प्यार करता हूँ देविका, बहुत प्यार करता हूँ, बिना किसी उम्मीद के प्यार करता हूँ, दिल की गहराई से प्यार करता हूँ। I love you Devika, I love you so much. और इधर दिखाते हैं यहाँ की पल्लवी जो है बैठी हुई बेड पे सर रख के सो रही होती है, तभी उसकी आँख खुलती है। वो देखती है कि साक्षी रूम में नहीं है, तो वो सो, सोचती कि वॉशरूम गई होगी। तभी वो उठ के वॉशरूम का दरवाज़ा नॉक करती है, खटखटाती है, पर वो तो वॉशरूम में भी नहीं होती है, तो वो घबराने लगती है। तभी वो बाहर जाती है और वहाँ पे उसकी मम्मी खड़ी होती है किचन में। पूछती मम्मी आपने साक्षी को देखा? वो कहती क्या? तभी फिर वो वहाँ से चली जाती है। तो कहती बिना बताए चली गई। फिर इधर दादी पूजा कर रही होती है, पूछती दादी आपने साक्षी को देखा? फिर वो इधर आ जाती है, कहती है साक्षी दीदी कहीं नहीं दिख रही है, उसने रात में कहा भी था कि सारी प्रॉब्लम मेरी वजह से है ना, तो मैं ही कहीं कुछ कर तो नहीं लिया साक्षी दीदी ने। तभी यहाँ पे सब एकदम घबरा जाते हैं कि ये क्या पल्लवी कह रही है। पल्लवी कहती हाँ ये यही कह रही थी। पल्लवी सोच के ही और घबरा जाती कि कहीं साक्षी दीदी कहाँ चली गई आखिर। घर में काफ़ी सब परेशान होने लगते हैं साक्षी को लेकर के आखिरकार साक्षी गई तो गई कहाँ। फिर सब जो है उसको ढूँढने लगते हैं इधर उधर कि कहाँ है। और इधर जो सावित्री जी होती हैं वो कहती हैं हाय क्या खो गया ये। तभी इधर जो पल्लवी है वो कहती है अपने पापा से भी कि मुझ साक्षी दीदी कहीं नहीं मिल रही है, कहाँ चली गई। अब ये लोग घबरा रहे हैं और उनके हाथ से चाय की वो प्लेट जो होती है वो भी छूट जाती है। और इधर जिनके दादाजी होते हैं वो भी कहते हैं कि साक्षी उसे ढूंढो। तभी फिर ये लोग कहते हैं कि चलो हम लोग ढूँढने चलते हैं। पल्लवी और शेखर जी जो है साक्षी को ढूँढने के लिए बाहर चले जाते हैं। अब यहाँ सावित्री जी कहती लो वैसे ही हम तो इतना परेशान थे, हमारा निकलना बैठना बंद था, अब क्या होगा हमारा। और इधर मंजू जी जो है वो देविका से कहती हैं कि देविका तुम्हारा वो काम हो गया क्या प्रॉपर्टी वाला, अब तो तुम बहुत खुश होगी ना, अब तो तुम्हारी माँ का जो सपना था अब तुम उस सपने को पूरा करोगी ना, और क्या। तो देविका कहती है नहीं आंटी जी मैं अभी नहीं, अभी तो सब घर में बहुत परेशान है, प्रॉब्लम चल रही है, जब वो पूरी सब कुछ ख़त्म हो जाएँगी, सारी प्रॉब्लम सब कुछ सही हो जाएगा, तब फिर मैं इस बारे में काम करूँगी। तो मंजू जी कहती हाँ और क्या। मंजू जी कहते हैं कहती हैं कि हाँ सही है ना, तुम्हारे घर की प्रॉब्लम वो भी ठीक ही हो जाएँगी, फिर क्या है, इत, अब इतनी सारी जायदाद है तो तुम अपनी मम्मी का ही सपना पूरा करोगी। तो वो कहती है आ, नहीं आंटी जी अब तो सब सही हो जाएगा, क्योंकि साकेत जी जो हैं बहुत मान गए हैं शादी के लिए और साक्षी भी खुश है, वो भी मान गई है। मंजू जी सुन के कहती अच्छा तो कहती हाँ अब वो लोग मान गए, अब सब कुछ सही हो जाएगा और इनकी शादी हो जाएगी। तो इधर पीछे से श्रद्धा आके खड़ी हो जाती है, वो सुन रही होती है, सोचती ये क्या वो कह रही है, साकेत जी मान गए हैं। तभी वो सुन रही होती पलट के जाने ही वाली होती है। मंजू जी कहती हैं कि <clears throat> श्वेता यहाँ आओ। श्वेता कहती जी मम्मी जी, कहती मैं क्या सुन रही हूँ? तो वो कहती है कि कुछ नहीं मम्मी जी। फिर यहाँ पे साक्षी साकेत से बात कर रही होती है। साकेत से दरवाज़ा खोलता है तो कहता है कि साक्षी तुम कहती हाँ मैं शादी के लिए तैयार हूँ तुमसे। तो साकेत कहता अच्छा। तो कहती हाँ। तो कहता पर मैं तुमसे नफ़रत करती हूँ। तो वो कहता है मैं भी तुमसे प्यार नहीं करता हूँ, मैं भी तुमसे नफ़रत ही करता हूँ और हमेशा ही नफ़रत करूँगा और तुमको बताऊँगा कि नफ़रत क्या होती है, कैसे होती है। तो साक्षी कहती है मैं तुमसे प्यार नहीं करती हूँ, लेकिन मैं तुमसे शादी कर रही हूँ। ये उम्मीद कभी मुझसे मत रखना कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ, क्योंकि मेरे अंदर तुम्हारे लिए फीलिंग्स कभी भी कोई नहीं होगी। तो साकेत कहता मेरे लिए भी नहीं है, तुम्हें क्या लगता है मेरे अंदर तुम्हारे फीलिंग्स हैं? बस मुझे तुम्हें नफ़रत दिखानी है कि किसे कहते हैं, क्योंकि तुमने थप्पड़ मारा था ना मेरे, इसलिए। तो अब यहाँ पे साक्षी तो मजबूर है शादी करने के लिए, साकेत भी इसका फ़ायदा उठा रहा है। तो वो कहता मैं तुम्हें दिखाऊँगा। फिर यहाँ पे घर में दादाजी और सावित्री जी, दादी कह रही होती उनकी कि हाय अब क्या होगा, वो मोहल्ले में कैसे निकलेंगे, पहले से ही सब कुछ सही नहीं चल रहा था और अब तो बिल्कुल भी नहीं। तभी ये लोग बहुत परेशान हो रहे होते हैं। इधर ये लोग लौट के आते शेखर जी कहते वो कहीं नहीं मिल रही है, उसका कहीं अता पता नहीं चल रहा है कहाँ पर है। अब तो और भी ज़्यादा घर का माहौल ख़राब होने लगता है। सावित्री जी कहती क्या नहीं मिल रही है, आखिर कहाँ चली गई, सब इतना परेशान हो रहे थे। इधर उसकी माँ एकदम से और दुखी हो जाती, वो भी काफ़ी रो रही होती कि आखिर साक्षी चक गई तो गई कहाँ। दादाजी कहते हैं परेशान मत हो, मिल जाएगी। सावित्री जी कहती क्या मिल जाएगी, मिलनी होती मिलना गई होती। तभी साक्षी एकदम से आ जाती है और सावित्री जी उसे देख लेती हैं, कहती साक्षी। तो सारे लोग देखने लगते हैं कि अरे साक्षी तो आ गई है। ये लोग पूछते हैं कि साक्षी कहाँ गई थी? साक्षी कहती है मैं साकेत से मिलने गई थी, मैंने साकेत जी से शादी करने के लिए हाँ करने गई थी। तो ये पूछती हैं रेखा जी भी कि तो तुम बता के नहीं जा सकती थी यहाँ करने क्या करने गई थी? तो कहती मैं बात करने गई थी और मैं शादी के लिए तैयार हूँ। ये सुन के सभी लोग बहुत खुश हो जाते हैं कि साक्षी शादी के लिए तैयार है। तो इधर उनकी दादी भी कहती हैं, क्या अब तूने की है ना मेरी पोती वाली बात, शादी के लिए तैयार है, साकेत जी तुझे बहुत खुश रखेंगे, देखना साक्षी। तो साक्षी कहती, दादी पहले मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था, पर अब मुझे समझ में आ गया है कि साकेत जी मुझे खुश रखेंगे। तो उनकी दादी सुन के बहुत खुश हो जाती हैं कि साक्षी जो है साकेत जी से शादी करने के लिए तैयार है। कहती हैं कि तुमने बहुत सही फैसला लिया है, साकेत इतना बड़ा इंसान है, इतना पैसे वाला है और वो तुम्हें प्यार भी बहुत करता है, वो तुम्हें बहुत खुश रखेगा। साक्षी तुम देखना, तुम बहुत खुश रहोगी। और यहाँ पे सभी लोग बहुत खुश होते हैं। तो साक्षी यहाँ पे तैयार हो गई है साकेत से शादी करने के लिए। और साकेत कैसा है वो अच्छे तरीके से जानती है कि साकेत बिल्कुल भी अच्छा इंसान नहीं है, पर वो सबकी खुशी के लिए तैयार हो जाती है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप चैनल पे नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और हाँ, एक कमेंट ज़रूर किया कीजिए जिससे कि मुझे पता चल सके कि आपको वीडियो कैसी लगी। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए फ्रेंड्स अब हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए फ्रेंड्स तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।